हाई एवरिवान वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो बुद्धवार का दिन है और टाइम जो है 11.35 हो गई है ये वीडियो ना मैंने स्टार्ट किया था थोड़ी दिर पहले ही 5-10 मिनिट पहले तो हुआ क्या कि मैंने जैसे स्टार्ट करना था तो सोचा थोड़ी सी आप सबसे बात करके ही आज का वीडियो सुरू करती हूं लेकिन जो है उसमें देखा मैंने कि आवाज बहुत सुलो आ रही थी तो 5 मिनिट का टाइम बढ़ गया अब भी जो है पूजा पाठ करके आई हूं नहाद होके आज सुब बजे ऐसे टेड़ बजे नहाना होता है तो मैंने सुचा कि इकठे नहा लूंगी तो एक ही बार में हो जाएगा मलवभी नहावा के बाल वाल धो लिया है पूजा अगरा हो गया है तो अब सुबह का सारा काम भी हो गया है सब कुछ हो गया है बस मुझे पूजा की तयारी जो सामान ले जाने है, रखने है.. तो थोड़ा सोचा कि, आप सबसे बात भी कर लूँ है, वीडियो कर लूँ है और थोड़ा सा रेच्ट भी रहे मे लिएम इसी भाहन cane हो जाएगा थोड़ा सा बैठ लूँंगी, शुबह से बैठी नहीं हूँ, वही ह душ हो तो बस अब वो लगाने हैं सारे बरतन दो के तो रखा हुआ है लेकिन अभी लगाने हैं और पूजा की तियारी करनी है यही सब है साम को मेरी हिम्मत बिल्कुल नहीं रहती है काम करने की जब तक पूजा मतलब नहीं हुई रहती है पूजा करने जाती हूँ और वहां से आने के बाद बिल्कुल हिम्मत खतम हो जाती है नहीं रहा जाता है यह क्या मुझसे कोई भी बिना पानी वाला ब्रत नहीं आजाता है ऐसे तो जो मतलब निवरात्री हो गया या फिर ये प्रदोस में रहती हूं तो उसमें उतनी दिकत नहीं होती है लेकिन ये जो निरजल बृत रहना होता है ना हालत खराब हो जाती है एकदम तो और सब में तो मैं रात को पानी पी लेती हूं लेकिन आज जो है कल पीना है आज नहीं पीना है तो जादा ही कंडिशन खराब हो जाएगी और ब्रत के ना मतलब दो दिन बाद तक मुझे प्रॉबलम होती ही रहती है जैसे बहुत जादा दिकत हो जाती है लेकिन वही है अब हमारे यहां का कल्चर है परमपरा है तो रहना है और मेरे घर में जै पुरंद बाद जो है गडेश चतुर्थी और यह जी उतिया यह दोनों भी उठा लिया था तो चलिए फिर अभी चलती हूं जो है वही सामान पापा ले आने गहां भी आया भी नहीं है तो यह सामान आ जाएगा तो सब को रखोंगी और बरतन लगाऊंगी यह दो काम करने है उसके बाद वही टाइम धीरे धीरे अभी यह नेल पॉलिस वगरा लगाने है और पैरों में आलता यह सब काम करना है तो इतने में दिन मतलब भी जाता है यही सब तयारी वगरा करने में पूजा का टाइम हो जाता है तो चलिए पहले बरतन वगरा रख लेती हूं फिर आप से जो है मिलती हूं तो बरतन जो धुले हुए थे उनको लगाया जो बाहर रखा हुआ था बास्केट में अंदर वाला तो छोड़ दिया है थोड़ी सी ना मतलब ठकान जैसे होने लगता है तो वही धीरे-धीरे करके ही काम करती हूं इस तरह ब्रत में और सामान आने म थोड़ा सा भी टाइम था मतलब पापा को अभी नहीं आये थे तो मैंने सोचा ये सब काम ही निपटा लेती हूं क्योंकि जाने का भी ना बाद में हुआ कि मतलब वही मैंने आप सबसे बात की उसके बाद ही एक लोग आई गाउं में से तो वो बोली कि जाना जल्दी है प सब लोग जाएंगे तो बस मुझे जाना रहेगा तो बस यहां पे आलता लगा लिया है पैरों में और निल पॉलिस वगरा ये सब काम कर लिया फिर उसके बाद सामान भी आ गया तो सारे फल वगरा धो के सब मैंने ठाली में लगा दिया है और यहां पे यह जीवतिया मैं आप सबको दिखा रही हूं बहुत धेर सारा करीब जो है ना 17-18 जो मैंने गीना तो नहीं गिनती से लेकिन 17-18 ऐसे करके हैं पिछले साल गीना था क्योंकि पिछले साल हम लोग ने घर पे पूजा नहीं की थी यहां पे मतलब हम लोग के परिवार में वो पढ़िया था मतल मतलब ना ममी का और मेरी जो दादी सास है उनका मतलब दादी सास जो थी और सब का जो है ना इसी में है और अबी तक मतलब निकाला नहीं कुछ भी तो जैसे था मम्मी जैसे रहती थी बस मैं भी वैसे ही सब करती हूँ बस मैंने जो है अपने तनमय का और जो है मेरी देवरानी का बेटा है उसका दोनों लोग का नया बनवाया है बाकी और जो पहले का था सब ऐसे ही है तो इसको ना मतलब धागे में पिरोने में बहुत टाइम लग जाता है पूरा निकाल के धोना फिर छोटे बड़े कई साइज के हैं तो सब को जो है वो करके धो के अच्छे से पानी में फिर जो है नए वाले धागे में पिरोना होता है तो पुराना वाला भी वहीं पे जाता है चढ़ा दिया जाता है और नया वाला चढ़ा के फिर वापस आ जाता है घर पे आज का वीडियो ना थोड़ा सा लंबा हो गया है मतलब मैंने काफी स्किप भी किया है लेकिन वही होता है कि जो जरूरी चीज़े हैं वो दिखानी होती हैं हम लोग कहां कैसे पूजा होता है हर जगां का अलग-अलग रिती रिवाज होता है तो वही मैं सोच रही थी कि आप सब मतलब थोड़ा सा मतलब देख लें अच्छे से समझ में आ जाए कि कैसे कैसे हम लोग की तरफ किस तरह से पूजा की जाती है तो इसमें वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया तो आप लोग प्लीज इसकीप मत करिएगा पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो बस यहाँ पे सारा सामान मैंने रख लिया है उपर से एक साड़ी भी नहीं चड़ाई जाती है तो वो रखा है और पूरा ढग दिया अच्छे से रख दिया कि बस अब जाना रहेगा और यहाँ पे आके मैंने चेंज कर ली है सारी पहन ली और चूड़िया हो गया बहुत सिंपल सा मेक अप वैसे भी मैं बहुत जादा करती नहीं हूँ और इसमें भी मतलब बहुत जादा कुछ नहीं किया है और ब्रत की वज़ा से वैसे ही मतलब एकड़म डाउन सा एनरजी जो है आप जैसे जैसे साम होता जाएगा बिल्कुल ही मतलब एनरजी खतम होती जाती है तो बस वही मैं देख रहे थी और थोड़ा सा गाउं में जाना होता है मतलब ना वहां गाउं की सारी औरते रहती है तो थोड़ा सा ठीक ठाक रहना भी ज़रूरी है तो बस मैं देखे मेरा चेरा कितना उत्रा हुआ लग रहा है तो यहां पे ओड के पूरा पलू अगरा अभी मैं रेडी हो गई हूँ बस जाने के लिए बहां पे तो कैसी लग रहे हूँ आप सब कमेंट करके जरूर बताईएगा तो बस हम लोग आ गए हैं यहां पे तो यह ना वो है प्राइमरी स्कूल है लोगों के गाओं का तो यहीं पे पूजा यह होती है और देखे काफी सारी ओरते हैं दो जगह होती है मतलब यहां पे भी होता है और एक मंदिर हमाता रानी का वहां होता है तो मैं सुरू से ही ना जब से मैं पूजा करी हूँ मेरी मम्मी भी यहीं पर आती थी तो इस वज़े से मैं वहाँ पर नहीं जाती हूँ बहुत लोग बोलते हैं जैसे मेरे आसपास की भावी लोग भी कई हैं जो वहाँ पर जाती हैं तो वो लोग बोलती हैं कि तुम भी वहीं पर चलो है तो बस देखिए बहुत सारी भीड़ है तो मैंने भी मतलब पूजा कर लिया है खड़ा होके मतलब शुरू में ही मैं जल्दी आ जाती हूं क्यूंकि ना फिर जगह नहीं मिलता है ना तो बड़ी दिक्कत हो जाती है फिर पीछे बैठ के पूजा करना थोड़ा सा मुस्किल हो जाता है तो वही पूजा भी हो रहे थी उसे में बात चीत और कहानी भी होती है चार पांच तो वो सब करने के बाद फिर मैं घर आई का फी टाइम हो गया और घर आने के बाद ना तुरंत जो है मतलब मैं लेठी गई थोड़ा बहुत वही सुबह के लिए तयारी की और खाना वगरा इन्होंने ही बनाया आटा वगरा गुत के दे दिया था खाना इन्होंने ही बनाया मैं सो गई अभी सुबह का टाइम है तो नहाना दोना साप सफाई मतलब घर की हो गई है और यहां पे अभी मैं पानी पी रहे हूं तो टाइम करिब जो है ना पौने साथ पी रहे हूं पानी और यहां पर अभी हो गई है पापा की तयारी हाई एव्रिवान गुड़ मॉर्निंग तो यह अगली सुबह है मतलब आज दिन है घुरु वार का दिन है तो अभी मैंने पानी पिया है कल के बाद वही अभी जो यह साथ बजे से पहले पानी पीना था तो पानी पी लिया है बाकी चाय वगरा भी तो कुछ हुआ नहीं पापा को जाना था तो सुबह से हैदराबाद वही उनके गुरू जी का वो जनम दीन है तो आठ बजे के उनकी फ्लाइट साड़े आठ बजे की साइद है तो सुबह उठ तो गए थी लेकिन वही उनके लिए आलू का पराठा बनाना था वही सब त्यारी करने थी तो मैं तो नहा दो के पूजा करने में लगे सिर्फ आलू मैंने उबाल दिया था और आठा लगा दिया था बाकी इन्होंने बनाया है और किचन के हालत देखे कैसे य है हमारा हाथ अगर ना ऊओना तो फिर कीचन इसी तरह से हो जाता है से इधर का वी दिखिए तो बहुत गड़बर हालत है तो अभी मुझे नाम पूजा करनी है वह मम्मी के लिए मतलब वह मतलब हो होता है नãoमी सराथ वह वह पूजा होना है तो उसके लिए भी खाना बना दे देते हूं और मैं भी चाए कप पी लगուगी उसके वाद ही फिर का में स्टार्ट होंगे तो तनमे को चाय देने के बाद तुरन जो है मैंने चाय अभी नहीं पी पानी फिर से एक घ्लास पिया पानी का ना जैसे वो लगा हुआ है होता है ना कि जैसे तास हो जाता है उस तरह का हुआ है बहुत जादा वीकने सुबर इस टाइम पे मुझे काम करने का बिलकुल मन नह गया पापा के जानने वाज़से नहीं तो अभी तक न मैं मतलब बना लेती हूं जो चढ़ाना होता है वह समना मेरा बन जाता है क्योंकि जारू पोछानाना दोना तो सब मैंने करी लिया है और अगर नहीं बनाना रेता पापा को तो उसी टाइम में किचन भी क्लीन कर लेती सुबही और उसके बाद बनाना स्टार्ट कर दी होती तो आठ वजे के करीब जो है मलब बन जाता लेकिन अब जो है दुगुना टाइम लगेगा मतलब 10 तो बजी जाएगा यह सब करने में बरतन वग कि मतलब मैं उठी ही नहीं जब आठा वगर लगा के इनको दे दिया था बरतन जो दो चार धुलने थे वो धुलके और सुबह के लिए चना दाल यह सब भीगा के मैं सो गई उसके बाद एकदम उठी हूँ सुबही किचन में मैं देखने भी नहीं आई कि क्या है कैसे है तो सुबह बस वही आलू वगरा बॉल किया जाडू पोचा यह सब मतलब आदे काम निप्टाएं आधा जो है इन्होंने ही निप्टाया तो अब लगी हूँ तो थोड़ा सा पानी वगरा पीने के बाद ना अब जो है थोड़ा सा मतलब सही लग रहा है लेकिन फिर भी ना जै आप सुत्रा रख करने के बाद यहां पे जो है चड़ा दिया है कूकर और इसमें तेल डाला है पचपोरन हरी मिर्च और यह अद्रक लैसुन नहीं डालना है लैसुन प्याज नहीं डलेगा जब खाना बन जाएगा चड़ जाएगा तो उसके बाद हम लैसुन प्याज डा लगता है नमक वगरा तेल सारा कुछ मैंने साप ही रखा हुआ है जो डेली बनता है न वो चीज नहीं यूज करनी है सब कुछ साप सुत्रा रहना चाहिए तो बस हल्दी नमक यह सब पैकेट का ही डाल दिया है और अभी जो है थोड़ा सा पानी डाल के इसको रख दूंग यह पिंडदान होगा मतलब अभी तो उसकी भी तैयारी हो रही है सारे सामान वगरा यह आ गए है पापा को छोड़के तो तुरंद बस वही सेविंग वगरा मतलब एक हपते जो है सेव कुछ नहीं हुआ था ना जैसे इसमें नहीं करवाया जाता है बाल वगरा कटाना वगरा कुछ भी नहीं तो आज जो है सब कुछ कराया नहाद होके यहां पे देखे बैठ गया है वही पिंडदान कराने तो इन सब में भी मेरा थोड़ा सा टाइम गया नीचे उपर मतलब जो सामान चाहिए था जो घटा बढ़ा था वो सब देना था तो यह हर साल होता है और यह आज के ही दिन नौमी का सराद किया जाता है तो मतलब मम्मी काम लोग करते हैं जैसे आज के बाद ना फिर हमारा इस पित्र पक्ष में मतलब सराद के दिनों में मतलब कोई वो नहीं रहता है आज खतम हो जाता है सब कुछ तो बस यहां पे खीर भी चड़ा दिया है तो मैंने हो भी गया है लगबग थोड़ा सा टाइम है लास्ट में यहां पे थोड़े से काजू बदाम कट किये थे वो डाल दे रहे हूं चीनी वगरा सब कुछ डाल दिया है और आटा भी लगा लिया है तो बस यहां पे पूरियां भी तल ले रहे हूं तो अभी न चड़ाने के लिए ही बना रही हूँ चड़ा के आऊंगी उसके बाद फिर जो है बनाऊंगी अच्छे से इत्मिनान से अभी ये रहता है ना कि बिल्कुल साप सुत्रा रखना है बिल्कुल जूठा वगरा कुछ नहीं करना है तो थोड़ा सा रहता है कि चड़ जाएगा तो सही है तो बस छोटी-छोटी पूडियां ही तली है क्योंकि इसको जो है कवे को और गाय को फिर कुद्दय को ऐसे खिलाया जाता है तो यही परमपरायना हमें अपनों से जोड़ती है अपनों को अपनों से जोड़ती है और संस्कार भी जैसे मेरा बेटा भी ना पूछता रहता है आप लोग क्या कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं तो फिर वही बताया जाता है कि दादी के लिए किया जा रहा है तो एक होता है ना कि उसको भी रहता है कि हां ममी पापा जैसे दादी के लिए ऐसा कर रहे हैं तो मतलब एक अलग स पूजापाट करने के बाद फिर से मैंने चाहे अपने लिए बनाई ये निकल गए हैं इनके लिए एक्स्ट्रा पूड़ी मैंने चाहन दीती तो बस दो पूड़ी खाके निकल गए कि आऊंगा बाद में खाऊंगा तो अभी मैं सबजी की तयारी करें हूँ कि सबजी अगर बना के फिर उसके बाद जो है और पूड़ियां जो है वो तलूंगी तो ये कद्दू और आलो की सबजी बनेगी तनमे के लिए वही आलो जो बचा हुआ था सुबब परार्था बना था ना उसका आलो बचा था तो वो परार्था मैंने बना के दे दिया है तो बस वीडियो का एन भी यहीं पर कर रही हूँ व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में बाबाई थैंक्स वर वाचिंग